दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ फ्रेंड्स आप सब अच्छे होंगे और एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने आई हूँ। आज मैं कुछ ऐसे प्लांट लेके आई हूँ। अगर आप इस टाइम पे narsury में जा रहे हैं तो आप इन प्लांट को ज़रूर बाई करिएगा, या आप narsury से लाएँ या आपके दोस्तों से आपको मिल जाए तो ये एक बार लेके आएँगे तो ये आपके प्लांट जो है परमानेंट प्लांट बन जाते हैं और कहीं भी आपके garden से जाने वाले नहीं। एक से हज़ारों प्लांट आप बना सकते हैं और अपने दोस्तों में भी इनको बांट सकते हैं। जो सबसे पहला प्लांट है वो कैलेथिया का प्लांट है। ये भी जो प्लांट है बहुत ही खूबसूरत होता है, इसकी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत होती हैं और बहुत कम केयर में चलने वाला होता है, multiply होता है, तो एक से हज़ारों प्लांट आप बना सकते हैं। और दूसरा जो प्लांट होता है रिहानो का प्लांट है, ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसकी पत्तियों में कलर का वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा। अगर आप धूप में रखते हैं तो इसका बाहर का कलर जो है वो ग्रीन और अंदर का जो कलर है वो पर्पल होता है, जो देखने में बहुत अच्छा लगता है, multiply बहुत जल्दी होता है। उसके बाद जो थर्ड हमारा प्लांट है वो रेन लिली का है। ये भी बल्ब से multiply होता रहता है, एक से हज़ारों प्लांट इसके बन जाते हैं। इसमें बहुत सारे कलर्स आते हैं, उनके कलर आप अपने garden में ऐड कर सकते हैं। एक से हज़ारों प्लांट ये बनते हैं और बहुत ही कम केयर में चलने वाले, लेस केयर में चलने वाले प्लांट हैं। तो आप अपने garden में भी लगाइए और अपने दोस्तों को दीजिए। ये अभी इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है और ये पूरी बरसात भर भी आपको फ्लावरिंग देता रहेगा। फ्लावर नहीं भी आते हैं तो इसकी पत्तियां बहुत खूबसूरत होती हैं, तो इसको आप अपने garden में ज़रूर ऐड करिएगा और बहुत ही लेस केयर में चलने वाला है और narsury में भी ये बहुत कम रेट में मिल जाता है। आपको अपने दोस्तों से कहीं से इसका एक बल्ब मिल जाए तो एक बार अगर अपने garden में लेके आते हैं तो ये आपके garden में हज़ारों प्लांट बनाकर ये बहुत सुंदर कलर बिखेर देता है। तो ऐसे प्लांट आपको लगाने चाहिए जो परमानेंट प्लांट हों और बहुत कम केयर में चलने वाले हों और सस्ते भी मिल जाएं बहुत ज़्यादा। तो ऐसे प्लांट आपको लगाने चाहिए, अपने garden में ऐड करने चाहिए, तो काफ़ी अच्छा रहता है जो कि कम केयर में चलें। और जो सीजनल प्लांट होते हैं वो वैसे भी सीजन में ही आते हैं और उनकी फ्लावरिंग ख़त्म हो जाती है और ये प्लांट जो है आपके परमानेंट रहते हैं। इस तरह के प्लांट हमें लगाने से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा रहता है, हमारे garden में फूलों की कमी नहीं होती है। उसके बाद जो है ये स्नेक प्लांट है, आप सभी जानते हैं स्नेक प्लांट हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इसमें दो वैरायटी होती है, लॉन्ग और ड्रॉप वैरायटी, और कलर भी दो होते हैं, एक येलो और ग्रीन के साथ और एक ग्रीन कलर इसका होता है। और ये ड्रॉप वैरायटी के हैं, ये भी बहुत जल्दी multiply होते हैं। और ये जो सेंसवेरिया है ये ट्वेंटी फोर आवर्स आपको ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है और वेरीगेट होता रहता है। आप इसको multiply करके हज़ारों प्लांट बना सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में भी। तो आप अपने garden में छोटे छोटे पॉट में भी इसको लगा सकते हैं, अपने दोस्तों में बांट सकते हैं। ये जो प्लांट हैं सभी बहुत ज़्यादा multiply होते हैं, तो काफ़ी आपको मतलब अपने फ्रेंड्स को भी आप दे सकते हैं। इस तरह से देखिए कितनी ज़्यादा उसकी ग्रोथ हो रही है और एक छोटे से प्लांट प्लांटर में लगा हुआ है। आप इसको छोटे या बड़े किसी भी प्लांटर में लगा सकते हैं। उसके बाद ये स्पाइडर प्लांट है, जिसके रनर बहुत ही खूबसूरत होते हैं, इसमें फ्लावरिंग भी होती है और ये भी बहुत जल्दी multiply होता है। इसको multiply करके आप हज़ारों प्लांट अपने बना सकते हैं। इस तरह से कह सकते हैं कि हमारे garden में बहुत सुंदर रंग बिखेरता है और धूप छाया में आप कहीं भी रख सकते हैं, इंडोर आउटडोर। तो ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। रनर्स इसके बहुत खूबसूरत होते हैं, जिससे आप हज़ारों प्लांट बना सकते हैं। इस तरह से एक एक कैक्टस है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है और इसकी छोटी सी ब्रांच भी कहीं पे गिर जाती है तो ये अपने आप ग्रो होने लगता है। तो इसको भी आप अपने garden में ऐड कर सकते हैं, हज़ारों प्लांट बन जाते हैं। उसके बाद ये अगेव का प्लांट है जो कि multiply होता है और बहुत ही हार्डी प्लांट है। अगर आप पानी नहीं देंगे तो भी चलेगा, खाद नहीं देंगे तो भी चलेगा और multiply होता रहता है। एक से हज़ारों प्लांट बना सकते हैं और देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। आप देख रहे होंगे ग्रीन और येलो का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। उसके बाद ये पीस लिली का है जो कि बहुत ही ज़्यादा multiply होता है। इसके और भी कलर होते हैं, मेरे पास यही कलर है। इसमें वाइट कलर का फ्लावर आता है और ये इंडोर आउटडोर दोनों रख सकते हैं, पर इस टाइम पे गर्मियों में आपको इसको इंडोर रखना चाहिए, इसकी पत्तियां जल जाती हैं। मैंने बहुत सारे लगाए हैं तो बाहर भी लगा हुआ है मेरा। तो इस तरह से ये भी multiply होता है और बहुत ईजी केयर में चलने वाला है। एक से हज़ारों प्लांट इसके बन जाते हैं, तो आप अपने garden में इसको भी ऐड कर सकते हैं। ये साइकस है, साइकस की भी काफ़ी सुंदर लगता है। इसको आप पॉट में भी लगा सकते हैं। मेरे ज़मीन में लगा हुआ है, इसका मदर प्लांट जो ख़राब हो गया, लेकिन इसके चारों तरफ देखिए इस तरह से ये multiply होता है और इसको आप अपने garden में ज़रूर ऐड करिएगा। बहुत ही कम केयर में चलने वाला है। उसके बाद ये है मैक्सिकन पिटूनिया। मैक्सिकन पिटूनिया भी आपको पूरे साल फ्लावरिंग देता है और बहुत जल्दी multiply भी हो जाता है। इसको आप कटिंग से भी, सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे प्लांट इसके बनाए हुए हैं, देखिए इस तरह से। तो बहुत ही कम केयर में चलने वाले प्लांट हैं और सदाबहार प्लांट हैं, फ्लावरिंग हमेशा ही होती रहती है। तो आप इसको भी अपने garden में ऐड कर सकते हैं, हज़ारों प्लांट इसके बन जाते हैं सीड से भी। और ये लालसा का प्लांट है, लालसा भी एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसमें फूल भी मैंने देखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर मेरे फूल नहीं आए। मैंने ज़मीन में ऐसे इसकी कटिंग लगा दी थी तो इतनी ज़्यादा फैल गई है। तो इसको भी आप अपने garden में फ्री से ही ऐड कर सकते हैं, कटिंग से या कैसे भी। और ये है डेफिनबिल्डिया का प्लांट जो भी बहुत ही खूबसूरत होता है। ये भी आपको वेरी, इसके भी आप, इसको भी आप डिवाइड करके लगा सकते हैं, ये डिवाइड हो जाता है। देखिए जड़ पे ज़मीन में ऐसे लगा हुआ है, ऐसी जगह पे दीवार के कॉर्नर में, और यहीं पर दो बन प्लांट इसके बन गए हैं। तो छोटी सी अगर इसकी कटिंग भी आप लगा देते हैं या इसमें रूट बनी हुई वो भी लगा देते हैं तो ये आराम से ग्रो हो जाता है। और उसके बाद ये पर्पल हार्ट है, ये मेरे पास बहुत ही ज़्यादा है, तो इसकी मैं केयर ही नहीं कर पाती हूँ। पॉट में भी लगा हुआ है, ज़मीन में भी लगा है। छोटी सी इसकी कटिंग अगर लगा देते हैं या डिवाइड करके आप लगाते हैं तो ये बहुत ही खूबसूरत बन जाता है। इसमें फ्लावरिंग भी हुई है। अभी गर्मी के टाइम पे इसको सेमी शेड एरिया में रखना ज़रूरी है। ये मेरा बाहर पे लगा हुआ है तो ये बहुत ज़्यादा धूप में है, तो इसकी पत्तियाँ थोड़ा एकदम क्लियर नहीं दिख रही है, लेकिन छाया में रहता है तो इसकी जो पत्तियाँ हैं वो थोड़ा सा और डार्क कलर की हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, इस समय पे इसको आप छाया में रख सकते हैं। उसके बाद ये सिंगोनियम का प्लांट है। मेरे पास सिंगोनियम का बहुत बड़ा कलेक्शन है तो मैं केयर ही नहीं कर पाती हूँ, तो ये भी बहुत ईजी केयर में चलने वाला है, आप लगा सकते हैं। उसके बाद ये जरबेरा का प्लांट है, ये भी डिवाइड होता है, multiply करके इसके हज़ारों प्लांट बना सकते हैं। इसके फ्लावरिंग होती है, बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर होते हैं। तो मेरे पास दो कलर इसके हैं, तो ये भी बहुत जल्दी multiply करके इसके बहुत सारे प्लांट आप बना सकते हैं। इस तरह से देखिए, इसमें बहुत सारे तीन प्लांट कम से कम बन गए हैं इसके। तो अभी मैंने इनको कट किया हुआ है, तो ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। उसके बाद ब्रह्म कमल है, उसको भी आप multiply करके बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। पत्ती से भी इसको ग्रो कर सकते हैं। ये इसका मदर प्लांट है और उसके बाद मैंने बहुत सारे इसके प्लांट बना लिए हैं। यहाँ पर ये जरबेरा का दोबारा से आ गई क्लिप शायद। तो देखिए जरबेरा भी काफ़ी सुंदर जो होता है प्लांट होता है, तो इसको भी आप अपने garden में ऐड कर सकते हैं। जो जरबेरा है मेरे पास दो कलर हैं इसके, और देखिए ये वाला जो कलर है तो पहले इसको छाया में रख दिया था सेमी शेड एरिया में, तो काफ़ी अच्छा बना हुआ है। तो इस तरह से आप अपने garden में इन सब प्लांट को इजीली ग्रो कर सकते हैं। ये कडली का प्लांट है जो कि एल्युमिनियम प्लांट भी इसको बोलते हैं। इसकी पत्तियाँ भी बहुत खूबसूरत होती हैं, इसको भी आप वेरीगेट करके बना सकते हैं और कटिंग से भी इसको ग्रो कर सकते हैं। देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और देखिए ये आरोट का प्लांट है, ये भी इसकी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत होती हैं। ये भी डिवाइड होने वाला प्लांट है, एक से हज़ारों बन, बन जाते हैं। तो इसकी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत हैं, आप इनको भी अपने garden में ऐड कर सकते हैं। देखिए पत्तियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं, कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। तो शो के पर्पज़ से ही आप इसको अपने garden में ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। और बहुत ज़्यादा जल्दी डिवाइड हो जाता है, तो डिवाइड करके आप हज़ारों प्लांट इसके बना सकते हैं। multiply होता ही रहता है, होता ही रहता है। तो आप कितने भी प्लांट हैं, देखिए एक में मैंने दो लगा के रखे हुए हैं, लेकिन दोनों ही प्लांट अच्छे चल रहे हैं। तो इसके देखिए बहुत सारे प्लांट आप बना सकते हैं। ये क्लांचो की वैरायटी है, इसकी पत्तियाँ बहुत खूबसूरत होती हैं। विंटर में इसमें फ्लावरिंग भी होती है। देखिए पत्ती से ग्रो होने वाला एक प्लांट है, तो आप अपने garden में इसको भी ऐड कर सकते हैं। सकुलेंट वैरायटी का है। ये कैलेडियम है जो कि बहुत सारे कलर्स में आता है। मेरे पास यही एक कलर है, तो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। इसको हम लोग पिठिया और अक्षत बोलते हैं। तो इस ये प्लांट भी काफ़ी सुंदर लगता है। इसको भी आप multiply करके हज़ारों प्लांट बना सकते हैं इसके नीचे से। और ये देखिए ये कैक्टस है, ये कैक्टस भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इनमें फ्लावरिंग होती है। मैंने अभी अभी इसको डिवाइड किया हुआ है और बहुत ज़्यादा घना हो गया था, बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो गई थी, लेकिन फ्लावरिंग नहीं हो रही थी। इसमें फ्लावर भी आते हैं, तो मैंने इसको डिवाइड किया है कि इसमें फ्लावरिंग जल्दी शुरू हो जाए। देखिए इस तरह का छोटा सा भी आपको एक इसकी कटिंग मिलती है, तो कहीं पर भी आप डाल देंगे तो बिना मिट्टी के भी ये जमने लगता है, इसमें रूट आ जाती हैं। तो बहुत ईजी केयर है, एक से हज़ारों प्लांट बना सकते हैं। मैंने भी बहुत सारे पॉट्स में इसको डाल दिया है और तो इसमें फ्लावरिंग भी होती है। इसके बाद एक दूसरा कैक्टस भी मेरे पास है, उसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। वो भी इसी तरह से एक से हज़ारों बनाने वाला प्लांट है, तो आप अपने garden में ज़रूर ऐड करिएगा इन सारे कैक्टस को।
ये देखिए, ये भी एक कैक्टस एक ही इसका मुझे मिला था जब मैंने ख़रीदा था, तो इससे बहुत सारे बन गए और बहुत सारे मैंने लोगों को दे भी दिए अपने फ्रेंड्स को। उसके बाद भी मैंने इसको अभी बड़े पॉट में शिफ्ट किया है, तो अब इसमें फ्लावरिंग शुरू होगी। गर्मियों में सभी जितने भी कैक्टस हैं इनमें फ्लावरिंग शुरू होती है। तो इस तरह से देखिए मैंने अलग अलग कर दिए हैं, काफ़ी पॉट में मैंने डाल दिए हैं। तो आप इनको डिवाइड करके बना सकते हैं। ये डिवाइड होने वाले प्लांट हैं, एक से हज़ारों बनाने वाले प्लांट हैं और एक बार अगर लेके आते हैं तो फिर आपके garden से कभी नहीं जाने वाले। तो आप अपने दोस्तों में भी बांट सकते हैं और ख़ुद भी अपने घर में बहुत सारे लगा सकते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से हमारे पास जो हम डिवाइड होने वाले प्लांट हैं उनको लाते हैं तो हमारे पास प्लांट्स का बहुत ज़्यादा कलेक्शन हो जाता है। तो इसके बाद ये वाला कैक्टस है जो कि कटिंग से ही ग्रो होता है और डिवाइड भी बहुत जल्दी होता है। इसमें फ्लावर आया हुआ था, मैं उसका फ़ोटो आपको दिखाती हूँ आगे। ये इसका फ्लावर है, इसकी मैं वीडियो नहीं बनाई थी इस तरह से। तो इसमें फ्लावर भी आता है और ये इसका मदर प्लांट है, देखिए ये नीचे लगा हुआ है और मैंने पॉट में भी लगा के रखा हुआ है। जो साइड में आपको दिख रहा है ये मदर प्लांट है, साइड से बेबीज निकल के इतना बड़ा हो गया है। तो ये कहने का मतलब है ये सब डिवाइड होने वाले प्लांट हैं, तो इनको आप डिवाइड करके बना सकते हैं। ये कैक्टस हैं, कैक्टस भी देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, तो कैक्टस को भी आपको अपने घर में ऐड करना चाहिए। ये एलोवेरा का प्लांट है जो कि मेडिकेटेड प्लांट होता है और बहुत ही ज़्यादा डिवाइड होता है। और आप सभी जानते हैं हम एलोवेरा हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्लांट है, इसको आप कई रूपों में यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आऊँगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank.